क्या अक्षे और एश्वर्या में कोई पंगा हो गया है? क्या एक्षन रीप्ले की पल्टन से एश्वर्या नाराज है? क्या एक्षन रीप्ले के फ्लॉब होने का डर सताने लगा है शुर्या को? कोई तो बात है कि एश्वर्या राय एक्षन रीप्ले के नाम से भाग रही है कुछ तो गड़बढ है कि एक्षन रीप्ले के प्रमोशन में एश्वर्या अक्षे कुमार के साथ नहीं है और अगर साथ हैं तो वो बात नहीं है जी टीवी के कारेक्रम में ऐश्वर्या फिल्म के प्रोडूसर और डिरेक्टर वेपल शाह के साथ पहुची। लेकिन तब उनसे पूछा गया कि वो कुछ बॉल क्यों नहीं रही। तो देखिये कैसे खी जुठी ऐश्वर्या। बस बीस मिनट में ऐश्वर्या ने कारेक्रम निपटाया और अक्षे के यहां पहुचने से पहले ही वो चलती बनी। लेकिन जब ये सवाल अक्षे से पूछा गया कि क्या ऐश्वर्या फिल्म के प्रोमोशन का बॉईकॉट कर रही हैं तो खिलाडी कुमार खिसिया गए। पता नहीं अक्षे कुमार एश्वर्या रायके साथ फिल्म एक्षन रिपले के किस कारेक्रम में चले गए थी। फैशन शो में एक्षन रिपले की फूरी टीम को रेट्रो लुप में सबसे पहले पेश किया गया एक फैशन शो में। यहां सब थे सिवाय ऐश्वर्या को छोड़कर ऐश्वर्या की फेवरेट फैशन डिजाइनर नीता लुल्ला से जब ऐश्वर्या की गैर मौजूद्की के बारे में पूछा गया तो वो बगले जाकने लगी अधम गत्रम के लिए पहुचे लेकन एक दम अकेले यहां भी आश्वर्या नहीं थी इजेर नाइट में एकशन रिपले का अकेले ही प्रमोशन करने के लिए पहुचे पता नहीं एक्शन रीप्ले की लीड हिरोईन एश्वरिया राय फिल्म से किस बात की खुननस निकाल रही है तब देखिये ना उनसे पूछा गया कि क्या वो अपने ससूर जी के शो कौन बनेगा करोड़पती में एक्शन रीप्ले को प्रमोट करेंगी वो गुस्से से खड़ी हुई नमस्ते किया और चलती बनी अब नाराजगी किस बात पर है कह दीजिया एश्वरिया मन का बोज हलका हो जाएगा मुंबई से रश्मशेटी के साथ आज तक दियो